नरेंद्र मोदी Cricket स्टेडियम में तीसरे टेस्ट मैच की पिच को लेकर बहस अब भी जारी है। दो दिनों के अंदर मैच खत्म हो गया और इंडिया ने दस विकेट से एक बड़ी जीत हासिल की। कई पूर्व इंग्लैंड खिलाड़ियों ने पिच पर सवाल उठाए और कुछ ने icc से भारत पर जुर्माना लगाने के लिए कहा। हालांकि केविन पीटरसन ने पिच का बचाव किया है। केविन पीटरसन का 2012 में इंडिया में जीती गई टेस्ट सीरीज में बहुत बड़ा योगदान था, जब इंग्लैंड ने दो एक से सीरीज अपने नाम की थी। पीटरसन का कहना है कि अहमदाबाद पिच की आलोचना करने के बजाय इंग्लैंड टीम को अपनी गलतियों पर ध्यान देना चाहिए और उसको सुधारना चाहिए। इस टेस्ट मैच के बाद अगर मैं होता तो इंग्लैंड के खिलाड़ी के रूप में कहता, तुम्हें पता है मैंने आज बेकार खेला है, मुझे अब एक सप्ताह का समय और कोशिश करनी है जितना हो सके उतना अच्छा खेलूं और प्रैक्टिस कर सकूं और अगला टेस्ट मैच जीतूं, क्योंकि अगला टेस्ट मैच जीतना और भारत में दो टेस्ट मैच जीतना और सीरीज ड्रॉ करना काफ़ी बेहतर है। पीटरसन ने इंग्लैंड टीम से कहा, इस हार से आगे बढ़ो और पिच को दोष देना बंद करो। नेगेटिव हारने वाला रवैया, icc को दोष देना या पिच को दोष देने के बजाय भारतीय टीम ने जहां-जहां गलती की है उस पर काम करें। हम 21 सीधी गेंद खेलने से मिस कर गए, हमें सीधी गेंद और स्पिनर के खिलाफ डिफेंड करने की तकनीक पर काम करना होगा।